आज मम्मी ने जो है अरबी निकाली है और क्रेट से हमें इतनी अरबी मिली है और इस मिट्टी को जो है हम थोड़ा धूप में सुखा देंगे अब। अदरक तो <laughs> ना मात्र निकला मम्मी। <laughs> थोड़ा सा अदरक निकला है, इसे काफ़ी ज़्यादा टाइम हुआ नहीं था अभी, लेकिन चलो कोई बात नहीं। ये ज़्यादा बड़ी नहीं है, लेकिन शायद ये ऐसी वाली है ना मम्मी? ये ऐसी ही वाली है, पतली वाली। और यहाँ खिले हैं बहुत सारे गेंदे मेरे टेरेस में। कुछ कुछ तो हमने दिवाली में निकाल लिए और कुछ कुछ जो हैं ये अभी बचे हुए हैं। और इस गुड़ल में भी जो है कली आ गई है, दो फूल इसमें खिले हुए थे। ये मैंने आपके साथ पहले शेयर किया था कि इसे ट्रांसप्लांट शॉक लग गया था। तो इसमें जो है पहले तो जो फूल खिलता है वो लाइट पिंक कलर का खिलता है और शाम को जो है ये वाइट कलर का हो जाता है। इंस्टाग्राम पे मैंने इसकी पिक शेयर करी है। और कल जो है मैं अपने लेके आई थी कुछ पौध, इसमें स्टॉक है पेटूनिया, सिलेरी, एस्टर और कैलेंडुला। तो इन सब की मैं पौध लेके आई हूँ। तो मैं क्या करूँगी, इसके साथ मैं ये वाले सिक्स इंच के पॉट्स हैं शायद ये, तो ये भी लेके आई थी मैं। तो इसको, इस कुछ पौध मैं इसमें लगा लूँगी और कुछ थोड़ा छोटे वाले उसमें लगा लूँगी। इससे छोटा साइज़ जो आता है, जब तक ये पूरे अच्छे से सेटल नहीं हो जाती, देन उसके बाद मैं इसको बड़े में ट्रांसफ़र कर दूँगी। और अब मैं इसके लिए सॉइल मिक्सचर बना दूंगी। तो इसमें मैंने जो है फोर्टी परसेंट कंपोस्ट लिया है और सिक्सटी परसेंट जो है आ, मिट्टी ली है। तो इसको जो है अच्छे से मिला देंगे। अच्छा, आप इस पॉट को ना एकदम बड़े पॉट में भी लगा सकते हैं, टेन इंच के पॉट में भी आप लगा सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी कोई गमला खाली नहीं है, इसलिए मैं इसको छोटे गमले में लगा रही हूँ। इसमें रूट्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे से बन गई हैं, तो अच्छे से रूट्स को बिना डैमेज करे इस बास्केट को निकाल देंगे।
तो ये लग गए हैं मेरे प्लांट्स। सिलेरी मैं दो लेके आई थी तो दोनों के दोनों मैंने इसमें लगा दिए हैं। और स्टॉक और एस्टर जो है वो मैंने तीनों इसमें एक साथ लगा दिए हैं। मैंने छोटे पॉट्स में भी लगाए हैं प्लांट्स, क्योंकि मेरे पास कोई बड़ा पॉट खाली नहीं था, लेकिन अगर आपके पास बड़े पॉट्स हैं टेन इंच के तो आप इन प्लांट्स को उसमें भी मतलब इन पौधों को आप जो है उसमें डायरेक्ट लगा सकते हैं। अब मैं इनको अच्छे से पानी दे दूँगी और धूप में रख दूँगी। और ये है उस क्रेट का हाल जिसमें मैंने बीज लगाए थे। मेरा जो पेट है टिकू, उसने क्या किया कि इसकी मिट्टी खोद दी। तो ये सारे के सारे जो हैं, सारे के सारे बीज इधर उधर हो गए और सब ख़राब हो गया है। इसमें पेटूनिया जो है वो जमने लग गया था इस साइड, लेकिन उसने सब खोद दिया। तो मेरी जो पूरे <laughs> मेहनत थी इसमें, वो सारी की सारी उसने जो है बर्बाद कर दी। सो, बस गाइज यही था मेरा आज का छोटा मोटा gardening vlog. I hope आपको पसंद आया होगा। तो बहुत जल्द मिलूंगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।